Hello students, welcome to my YouTube channel Sunita Srivastava Gyanshala. और बच्चों, हम लोग अपनी इंग्लिश की क्लास में, क्लास एट में आ कर रहे हैं lesson eight, the missile man of India. इससे पहले हम लोगों ने क्या किया था, इसकी वर्ड मीनिंग की थी और लेसन को अच्छे से रीड करके उसको अर्थ भी उसका समझा था। अब आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन टाइम, यानी कि प्रश्न उत्तर, और इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन आंसरों को। बच्चों, कुछ क्वेश्चन बीच के लेसन, लेसन के बीच में से भी हैं जिन्हें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। When and where was A P J Abdul Kalam born? कब और कहाँ doctor A P J Abdul Kalam born हुए थे, पैदा हुए थे? Doctor A P J Abdul Kalam was born on fifteenth October 1931 at Rameswaram in Tamil Nadu. यानी तमिलनाडु में रामेश्वरम में 15 अक्टूबर 1931 को डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम का जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, what did he do to help his family? Help माने सहायता करना, his family अपने परिवार की, यानी वो अपने परिवार की किस तरीके से हेल्प करते थे। तो उन्होंने क्या किया था बच्चों, आप जान गए होंगे इसका आंसर कि कैसे वो टेमारिंड शीट को बेचते थे, न्यूज़पेपर को सपोर्ट करते थे, उससे जो आमदनी होती थी उससे वो अपनी फैमिली को सपोर्ट करते थे। वही इसका आंसर है। He sold tamarind seeds and newspaper to support his family. Next question बच्चों, what was the name of his father and what was his occupation? यानी उनके पिता का नाम और उनका व्यवसाय क्या था। आप ये भी जान गए होंगे बच्चों, क्योंकि आपने लेसन बहुत अच्छे से पढ़ा था। The name of his father was Jainulabdeen, who was a boat owner who ferried Hindus pilgrims at the Rameswaram temple in Tamil Nadu. यानी कि वो जो एक बोट के मालिक थे और हिंदू तीर्थयात्रियों को वो ना, न, वो पार कराया करते थे, रामेश्वरम टेम्पल पर ले जाया करते थे। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न है, name two research organisation where he work. कौन से रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन थे जहाँ पे उन्होंने काम किया था बच्चों? तो पहला था defence research and development organisation, यानी कि D R D O in 1958, 1958 में वहाँ पर उन्होंने वर्क किया था। दूसरा है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि इसरो I S R O in 1963, और 1963 में वहाँ पर उन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन में वर्क किया था। अगला क्वेश्चन है, name the book in which he mention his dream of making India a developed country. यानी वो कौन सी बुक थी जिसमें उन्होंने जो है भारत के को डेवलप करने का जो एक स्वप्न देखा था। India 2020 a vision for the new millennium, ये इस बुक का नाम था।
अगला क्वेश्चन है बच्चों, list the award by which APJ Abdul Kalam was honoured. बहुत सारे उनको अवार्ड मिले थे, तो वो अवार्ड कौन कौन से थे जिससे उनको सम्मानित किया गया था? तो government of India honoured him with, किस किस से सम्मानित किया था भारतीय सरकार ने? पद्म भूषण 1981, पद्मा विभूषण 1990, भारत रत्न 1997, Indira Gandhi award for national integration 1997 में ये भी मिला था। अगला क्वेश्चन है, name the missile which were developed by him. कौन कौन सी मिसाइलें उनके द्वारा जो है डेवलप की गई थी? तो वो है बच्चों Agni, Prithvi, Akash, Trishul and Nag. Missiles were developed by him. Why is doctor APJ Abdul Kalam known as a missile man of India? उन्हें क्यों कहते हैं missile of missile man of India? Doctor APJ Abdul Kalam is known as the missile man of India for his work on the development of ballistic missile and launch vehicle technology. इसलिए उन्हें वहाँ पर कहा जाता है the missile man of India, क्योंकि उन्होंने इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा वर्क किया था। What was his advice to youngsters of the of the nation? यानी कि भारतीय युवाओं को उन्होंने क्या एडवाइस दिया था? His advice to the youngest of the nation was to, क्या दिया था? Dream dream dream, dream transform into thoughts and thoughts result in action. यानी स्वप्न देखो, स्वप्न लो, स्वप्न लो, स्वप्न तुम्हारे जो किसमें बदल जाएंगे, तुम्हारे विचारों में बदल जाएंगे, और तुम्हारे जब विचारों में बदल जाएंगे तो तुम, तुम्हारा उसका रिजल्ट क्या होगा कि तुम एक्शन करोगे, यानी उस कार्य को पूरा करने के लिए प्रयास करोगे। बहुत अच्छा ये एडवाइस थी। यहाँ पर देखिए बच्चों, हम लोग करेंगे लैंग्वेज प्रैक्टिस, और उस लैंग्वेज प्रैक्टिस में सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि एडवर्ब क्या होता है। तो बच्चों एडवर्ब की डिफिनीशन क्या है? An adverb is a word use to add something to the meaning of a verb as quickly, beautifully and correctly. यानी ऐसे बहुत सारे वर्ब हैं जो, ऐसे बहुत सारे एडवर्ब हैं जो एडवर्ब क्या है, जो कुछ ऐड कर देते हैं वर्ब की मीनिंग में। दूसरा देखिए कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव्स, कैसे कंपैरिजन करते हैं एडजेक्टिव में, कैसे देखिए डेफिनेशन पहले देख लेते हैं इसकी। An adjective is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन, यानी एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड है जो नाउन और प्रोनाउन की विशेषताओं को बताता है। एज ब्रेव, प्रिटी, स्ट्रांग। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, रामास मैंगो स्वीट, राम का मैंगो स्वीट है, हरी मैंगो स्वीटर देन। यहाँ पे देखिए एडजेक्टिव में कंपैरिजन की बात की गई है, किस तरीके से कंपेयर करते हैं। Hari's mango is sweeter than Rani's mango, यानी कि हरी का मैंगो जो है वो रानी के मैंगो से ज़्यादा है। अब देखिए यहाँ पे स्वीट की जगह स्वीटर लिखा हुआ है। Govind mango is the sweetest of all, यानी गोविंद का मैंगो सबसे स्वीटेस्ट है, मीठा है। तो यहाँ पर तीन स्थितियाँ दिखाई गई हैं। तो इस, इस प्रकार से डिग्री भी तीन तरीके की होती है। कौन कौन सी डिग्री होती है?
पॉजिटिव डिग्री पॉजिटिव डिग्री में जैसे पहला हमारा सेंटेंस था, यहाँ पर देखिए, रामाज मैंगो स्वीट, कि राम का मैंगो स्वीट है तो ये पॉजिटिव डिग्री हो गई है। दूसरा है कंपेरेटिव, यानी कि हमने दो लोगों की तुलना कर दी कि किसका ज़्यादा है या किसका कम है। तो सेकंड वाला सेंटेंस हमारा Hari's mango is sweeter, यहाँ पर हम क्या करते हैं, स्वीट ई आर लगाते हैं। तीसरी हमारी है सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव यानी सबसे अच्छा, यानी कि सभी में सबसे अच्छा। अब यहाँ पर इसकी भी डिफिनीशन देख लेते हैं। पॉजिटिव डिग्री क्या है? The positive degree of an adjective in its simple form, यानी सिंपल फॉर्म से सीधी सी बात कही गई है, it is used when no comparison is made, यहाँ पर कोई भी तुलना नहीं की जाती है। कंपेरेटिव डिग्री में क्या होता है? The comparative degree denotes a higher degree of the quality than the positive and it is used when two things are compared. दो लोगों की यहाँ पर जैसे अभी सेंटेंस में देखा था कि दो लोगों की बात हो रही थी और उसमें कौन ज़्यादा है। सुपरलेटिव डिग्री में क्या है? Superlative degree of an adjective denotes the highest degree of the quality, यानी सबसे ज़्यादा, सब में से सबसे ज़्यादा किसकी बात है, and is used when more than two things, यानी दो से ज़्यादा लोगों का यहाँ पर कंपेरिजन किया जाता है। तो इस प्रकार से जो हमारा ये एडजेक्टिव है जो नाउन और प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है, साथ में इसमें कंपैरिजन भी होता है। इसकी तीन डिग्रियां होती हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव। तीन डिग्रियां होती है, तीनों की सिचुएशन अलग अलग होती है। पहले में तो सिंपल फॉर्म में लिखा जाता है, दूसरे में ई आर लगाते हैं तो, और तीसरी वाले में यानी कि सुपरलेटिव में ई एस टी लगाकर हम सेंटेंस को पूरा करते हैं। तो बच्चों अब हम लोग थोड़ी बुक की एक्सरसाइज कर लेते हैं, देखते हैं कि बुक में कौन कौन सी एक्सरसाइजेज दी हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, सबसे पहले क्या दिया हुआ है वर्ड पावर में, complete the names of the missiles, यानी कि जो मिसाइल्स हैं उनके आप फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप का दिया है, आपको उसको कंप्लीट करना है। तो ये सबसे पहले देखिए क्या है, अग्नि है। आपको नेम याद होंगे मिसाइल्स के तो आप बहुत जल्दी कर पाएंगे। ये देखिए क्या लिखा हुआ है, ये पृथ्वी है, पृथ्वी लिखा हुआ है। और ये लिखा हुआ है नाग, एन से शुरू होता है, नाग है। ये आकाश है। यहाँ पर देखिए त्रिशूल है, ये इसकी स्पेलिंग लिखी है यहाँ पर। आगे हमारा है complete the correct form, correct word from the brackets to fill in the blank. Bracket में यहाँ पर देखिए वर्ड दिए हुए हैं, इनको लगाकर आपको फिल इन द ब्लैंक्स भरनी है। अब देखिए पहला करके एग्जाम्पल दिखाया गया, with a blank face she said, she said my purse is empty. यहाँ पर एम्प्टी और ब्लैंक दो दिया हुआ तो ब्लैंक पहले आ गया और एम्प्टी बाद में आ गया। हम सेकंड अपना देखते हैं क्या किस तरीके से करना आगे वाला sentence. The of our school is a man of, अब यहाँ पे प्रिंसिपल दो लिखा हुआ देखिए, एक प्रिंसिपल जो स्कूल का प्रिंसिपल होता है, दूसरा प्रिंसिपल हमारे जो थॉट्स होते हैं, हमारे थॉट्स क्या कहते हैं कि एक सिद्धांत होता है, एक नियम होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले the of our school, तो यहाँ पर हम प्रिंसिपल भरेंगे, यानी कि ये वाला प्रिंसिपल भरेंगे नंबर एक पर, और नंबर दो पर हम ये वाला प्रिंसिपल यहाँ पर भरेंगे। फिर चिल्ड्रन हैव हैंड्स, तो यहाँ पर क्या हुआ सबसे पहले लिटिल चिल्ड्रन, तो नंबर एक पर ये लिटिल भरेंगे और नंबर दो पर हम भरेंगे स्मॉल। दूसरा you should live in because is strength, तो you should live किसमें रहना चाहिए, हमें यूनियन में रहना चाहिए नंबर एक, क्योंकि यूनिटी ये नंबर दो पे भरा जाएगा, unity is strength. The young man has a wife, तो द हैंडसम यंग मैन, तो पहले में आ जाएगा हैंडसम और दूसरे में आ जाएगा ब्यूटीफुल। इस तरीके से इन्हीं स्पेलिंगों को आपको यहाँ पर अब भर लेना है अच्छे से। अब देखते हैं हमारी अगली एक्सरसाइज क्या है। यहाँ पर देखिए filling the blanks with the correct degree of adjective. यहाँ पर देखिए करेक्ट डिग्री भरनी है। अब आपको यहाँ पर जो आपने तीन तरीके की डिग्री पढ़ी है, positive, superlative, sorry positive, comparative and superlative, इन्हीं को आपको देखना है कि किस तरीके का सेंटेंस और हमें क्या लगाना है, ई आर लगाना है या सेम वैसे ही लिख देना है, क्या करना है। Birbal was than the other ministers. अब यहाँ पर देखिए बीरबल दूसरे मिनिस्टरों से यानी कि क्लेवर है, तो यहाँ पर क्या लगा देंगे हम, क्लेवरर, ई आर लगा के लिखेंगे। दूसरा देखिए the Everest is the peak of the world. अब यहाँ पर देखिए सबसे बताइए पीक ऑफ द वर्ल्ड, तो यहाँ पर हाई है तो हाईएस्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा आपको तीन तरीके की, पहले की सिंपल फॉर्म पॉजिटिव, दूसरे के दो लोगों में कंपैरिजन होता है यानी का कंपेयर, और तीसरे में हमारा होता है तीन लोगों में सुपरलेटिव यानी सब में से अच्छा। चाइना इज ए कंट्री, अब चाइना है क्या, बिग कंट्री, तो यह पूरा ऐसे लिख यहाँ पर देखिए कोई भी कम किसी से ना सिंपल बात कहिए, कोई कंपेरिजन नहीं है, ना दो के बीच में ना सबके बीच में। Supriya is the girl in the class. अब यहाँ पर देखिए Supriya girl in the class, tall लिखा हुआ है यानी कि सबसे लंबी है, पूरे क्लास के साथ उसका किया गया, तो यानी कि यहाँ पर सुपरलेटिव, तो ई एस टी जोड़ देंगे। James is two years than me. अब यहाँ पर जेम्स और मी यानी दो लोगों की बात की गई है, तो ओल्ड का हो जाएगा ओल्डर। समझ में आ गया होगा बच्चों आपको बहुत अच्छे से इसकी एक्सरसाइज किस तरीके से हम डिग्री का प्रयोग करके इसको कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए अगली एक्सरसाइज हमारी है add L Y to the word given in the box to form adverb. अब एडवर्ब आप पढ़ चुके हैं, यहाँ पर एल वाई लगाना है and choose the correct adverb to make meaningful sentence. ये यहाँ पर देखिए आपको वर्ड दिए हुए हैं, इनके हिसाब से आपको यहाँ पर भरना है जिसका कि अच्छे से मीनिंग निकल रहा हो। तो सबसे पहला है माई ग्रैंड मदर प्रेस, प्रार्थना करती तो साइलेंट है तो साइलेंटली हो जाएगा, एल वाई लगाना है ना, T L Y. The sun was shining, अब सन है तो ब्राइट होगा यानी ब्राइटली हो जाएगा यहाँ पर।
फिर है वी मस्ट ड्राइव, जब हम ड्राइव करते हैं तो हमें केयरफुली होना चाहिए, होना चाहिए, केयरफुल होकर करना चाहिए, तो केयरफुली हो जाएगा यहाँ पर। सी राइट्स वेरी, अब लिखते हैं तो साफ साफ लिखते हैं, तो यानी कि नीटली। द सोल्जर फॉट, जब सोल्जर लड़ते हैं तो किस तरीके से लड़ते हैं, बहुत ही बहादुरी के साथ, यानी कि ब्रेवली। ये इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। अगला देखिए, rewrite the following sentences after inserting the necessary punctuation mark. Punctuation बच्चे वो होते हैं कि सेंटेंस में, सेंटेंस तो हमारा वही रहेगा, लेकिन उसमें किस चीज़ों को हमें कहाँ पर कॉमा लगाना है, कौन सा लेटर बड़े से लिखना है, कैपिटल लेटर में लिखना है, कहाँ कॉमा लगाना है, कहाँ फुल स्टॉप लगाना है, इन सब बातों का ध्यान रखना है। तो बच्चों हम जानते हैं कि सबसे पहला लेटर जो होता है वो कैपिटल से ही लिखा जाता है, बाकी सेंटेंस कैसा है उसके हिसाब से हम लोग करेंगे। विल यू हेल्प मी, अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछा गया, क्या तुम मेरी हेल्प करोगे। एक तो सबसे पहले क्या है, विल को हम कैपिटल लेटर से डब्ल्यू बनाएंगे, फिर विल यू हेल्प मी, अब क्वेश्चन पूछा गया तो हम यहाँ पे लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। दूसरा देखिए, Delhi the capital of India stands on the bank of river Yamuna. अब देखिए यहाँ पर जो है पहला लेटर तो कैपिटल से होगा ही, बाकी किसी शहर का नाम है या देश का नाम है या कोई नदी है इसका नाम दिया है, वो सारी चीज़ें कैपिटल से ही लिखी जाती है। तो हम स्टार्ट कर देते हैं, पहला सेंटेंस भी हो और ये नाम भी है शहर का, तो दिल्ली द कैपिटल ऑफ, अब इंडिया कंट्री का नेम है तो यानी कि कैपिटल से लिखा जाएगा, stand on the bank of river, अब यहाँ पर यमुना तो कैपिटल से दिया ही हुआ है, अगर कैपिटल से ना दिया होता तो हम इसे कैपिटल से लिखते और फुल स्टॉप लगा देंगे। How beautiful the sky is, अब देखिए यहाँ पर जो ये सेंटेंस है, अब जो हमारा यहाँ पर एक हाउ ब्यूटीफुल यानी कि एक सर, सरप्राइज टाइप का है, कितना सुंदर है ये स्काई दिख रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हाउ तो हमारा कैपिटल से ही रहेगा क्योंकि पहला लेटर है, फिर ब्यूटीफुल पूरा वैसे ही लिख देंगे, ब्यूटीफुल द स्काई इज, और यहाँ पर हम लगाएंगे एक्सक्लेमेटरी मार्क्स ये, ठीक है। इस तरीके से हम ये सेंटेंस लिखेंगे। Where do you want to go to go asked Meera. अब देखिए यहाँ पर आस्क्ड मीरा, मीरा ने पूछा कि तुम कहाँ जाना चाहते हो, तो पहला जो वर्ड है वो तो कैपिटल से ही होगा। फिर where do you want to go, ये सेंटेंस इतना यहाँ तक का जो सेंटेंस है ये आप ये पूछा गया है, ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का सेंटेंस है, इतना पूछा है, पूछा है किसने, कहा का पूछा है, मीरा ने पूछा, तो इसको इन्वर्टर कॉमा में लिखेंगे। फिर उसके बाद हम लगा यहाँ पर आस्क्ड मीरा। मीरा नाम है, नाम हमेशा कैपिटल लेटर से ही लिखा जाता है, चाहे वो बीच में हो या पहले हो। तो इस तरीके से ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का सेंटेंस है जिसको हम लोग इसको बनाएंगे। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बच्चों यहाँ पर लिखी हुई है, इसको यहाँ पर भी हम लोग देख लेते हैं सेंटेंस को किस तरीके से। स्पीक फाइव लाइंस टू, इन पांच लाइनों को बोलो, योर सेल्फ, अपने से पांच लाइनों को बोलो। वो कौन कौन सी पांच लाइनें हैं जो आपको रोज बोलनी चाहिए every day. I am the best, मैं बेस्ट हूँ। I can do it, मैं कर सकता हूँ। God is always with me, भगवान हमेशा मेरे साथ है। I am a winner, मैं जीतूंगा, मैं जीतता हूँ। टुडे is my day, आज का दिन मेरा है। Doctor A P J Abdul Kalam के द्वारा ये बात जो कही गई है उसको बच्चों हमेशा याद रखो। क्यों ये हमेशा सोचो कि मैं बेस्ट हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ और सब कुछ करता हूँ क्योंकि मेरे साथ भगवान भी है और मैं जीतता हूँ और आज का दिन वो मेरा दिन है। यानी कि आज का काम आज करो, आज पर विश्वास करो, बीते हुए कल पर या आने वाले कल पर भरोसा ना करके हम आज अपना बेस्ट करें क्योंकि हम बेस्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही बच्चों हम लोग करेंगे थोड़ा सा होमवर्क। वो होमवर्क आपके लिए क्या होगा, ये देखिए, read and learn the lesson. आपने लेसन अच्छे से पढ़ा है, उस लेसन को समझिए, उसकी बीच बीच की बातें याद करिए। ये बातें क्या, जैसे उनका जन्म कब हुआ था, उनके माता पिता का नाम क्या है, किस तरीके से वो अपनी फैमिली की हेल्प करते थे, कहाँ कहाँ कौन किस ऑर्गेनाइजेशन में उन्होंने काम किया है doctor A P J Abdul Kalam ने, <coughs> ये सारी बातें आप अच्छे से पढ़िए। फिर लर्न एक्सरसाइज, इसकी जो एक्सरसाइज आज अभी हमने बताई है किस तरीके से हमें जो है डिग्री भरनी है एडजेक्टिव्स की, या कैसे हमें एडवर्ब में एलवाई लगा के भरना है, कैसे हमें पंक्चुएशन करना है, ये सारी बातें आप पढ़िए अच्छे से। फिर है clear the concept of language practice. जितनी भी प्रैक्टिस आपके लैंग्वेज में कराई है उसको आप अच्छे समझ लीजिए, जैसे कि एडजेक्टिव क्या होता है, उसकी कितनी डिग्रीज होती हैं, या उन डिग्रियों में क्या क्या कैसे करते हैं, इन सब बातों को अच्छे से जब आप समझ लेंगे तो आपके लिए केवल वो गिने चुने सेंटेंस ही नहीं होंगे जो बुक में दिया है, आप किसी चीज़ को भी हल कर सकते हैं। फिर do more exercise of adverb and adjective. Adverb और एडजेक्टिव के आप और एक्सरसाइजेज जो है ढूंढ ढूंढ कर करिए। और इसको और अच्छे से जानने के लिए आप हमारे चैनल पर हमारे एडजेक्टिव और दिए हुए हैं, एडवर्ब मैंने कराया अलग से, उसको पढ़ के आप बहुत अच्छे से और प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए complete the names of the missile, missile के नेम दिए हुए जो भी आपने एक्सरसाइज में किया है, इसको आप फिर से कंप्लीट कीजिएगा, इसकी स्पेलिंग भी याद करिएगा। तो इस तरीके से बच्चों ये लेसन यहाँ पर होता है कंप्लीट, इस पूरी उम्मीद के साथ कि आप इसे नोट भी करेंगे, आप इसे याद भी करेंगे और अपने साथियों को भी आप समझाएंगे।
आपके साथ ही अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है, नहीं पढ़ पा रहा है, तो आप उसकी हेल्प करेंगे। हमेशा याद रखिए कि विद्या बांटने से बढ़ती है, तो आप जितना किसी को बताएंगे, जितना हेल्प करेंगे, आप और अच्छे बनते चले जाएंगे। और साथ ही अगर चैनल पसंद आता है तो सब्सक्राइब, लाइक करना ना भूलिएगा और बच्चों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आप भी इसका लाभ उठाएं और दूसरे भी उठाएं। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.